देश में कोरोना के संकट के बीच तूफान की आफत भी बनी हुई है। हाल ही में आए Amphan और निसर्ग के बाद एक और चक्रवाती तूफान का खतरा मंडरा रहा है। बंगाल की खाड़ी के ऊपर कम दबाव का एक क्षेत्र बन गया है। मौसम विभाग के मुताबिक अभी साफ तौर पर नहीं कहा जा सकता कि ये कम दबाव चक्रवाती तूफान का रूप लेगा या नहीं, लेकिन विभाग इस पर नजर बनाए हुए हैं। समंदर में कम दबाव का क्षेत्र आमतौर पर किसी भी तूफान का पहला स्टेज होता है। अगर ये चक्रवाती तूफान में तब्दील नहीं भी होता तो भी तटीय इलाकों में तेज बारिश की आशंका जताई जा रही है। ऐसे में 10 जून के आसपास ओडिशा में भारी बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग के महानिदेशक महामृत्युंजय महापात्र ने कहा कि कम दबाव का क्षेत्र अगले सप्ताह ओडिशा की ओर बढ़ सकता है। समाचार एजेंसी पीटीआई से बात करते हुए उन्होंने कहा कि कम दबाव एक प्रकार का चक्रवाती प्रवाह होता है और किसी चक्रवात का पहला चरण होता है। हालांकि ये ज़रूरी नहीं कि कम दबाव का हर क्षेत्र तेज़ होकर चक्रवात बन जाए, लेकिन हमारी इस पर नज़र है। गौरतलब है कि पिछले एक महीने में देश दो तूफानों का सामना कर चुका है। पहला तूफान Amphan ओडिशा और पश्चिम बंगाल में आया था और भारी तबाही मचाई थी। ये भारत में इस सदी का पहला सुपर cyclone था। इसके बाद चक्रवात निसर्ग ने maharashtra और गुजरात में तबाही मचाई। इस दौरान 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चली और भारी बारिश हुई।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.